वाहिगुर्जी का खाल सा वाहिगुर्जी की फति कारे दूजा एका ओ अंकार साथ गर परसाद कोई आन मिलावै मेरा प्रीतम प्यारा हो तिस पह आप वेचाई कोई आन मिलावै मेरा प्रीतम प्यारा हो तिस पह आप वेचाई दर्सन हर तेखन कहताई किरपा करेतां सत गर मिला है हर हर नामत आई जे सुख देतां तो जाया रादी दुखा पी तो जायते आई जे पुक देताई तही राज्या दुखा वेच सूख मनाई तन मन काट काट सावे अरपी वेच अगनी आप जलाई पक्खा धेरी पाणी तुखा जो देवै सुखाई नान का गरीब तैप आदवारे हर मेल लेहो वड़े आई अक्खी काट करी चरणा तलब सब करती फिर मत पाई जे पास बहाल लें तां तुझे अरदी जे मार कड़ें पी जाई जे लोग सला है तां तेरी उपमा जे निंदा तां छोड़ना जाई जे तोत वाल रहे तां कोई कहवा थाओ तोद विसर आई मर जाई वार वार जाई गुर्यूपद पैपैरी संत मनाई नानक विचारा पया दिवाना हरता दर्सन कहताई चक्खड चांगी मी हो वरसे ती गुर्य दिखन जाई समुंद सागर हो आई बहु खारा गुर्य सिख लंग गुर्य पैजाई जो प्राणी जल बिन है मरता त्यों सिख गुर्य बिन मर जाई जो तर्की सोब करे जल बरसे त्यों सिख गुर्य मिल बिग साई सेवक का है सेवक वरता करकर भिनों बुलाई नान की बे नमती हर पर गुर्य मिल गुर्य सुख पाई तु आपे गुर्य चेला है आपे गुर्य विच्चे दे तुझे ते आई जो तुद सेव है सो तु है हो है तुद सेवक पैजर खाई पंडार परे पगती हर तेरे जिस पावाय तेस देवाई जिस तुदें सोई जन पाई और ने भल सब्च पराई सिमर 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 गुर्य अपना सोया मन जागाई एक दान मन गय नान क वेचार हर दासन दास कराई जे गुर चिड़के ता मिठा लागाई जे बक्सते ता गुर वड़ आई गुर्मक बोले है सोथाए पाई मानमक किश थाए न पाई ये पाला ककर वर्फ वरसे गुर सिक गुर दिखन जाई ये सब दिन से रैन देखों गुर अपना वेचे अखी गुर पैरत रहाई अनेक यो पाव करी गुर कारण गुर पावा सोथाए पाई रैन दिन से गुर चरन अराद्वी दया करो बिरसाई नानक का जीओ पिंड गुरु है गुर मिल त्रिप्त अगाई नानक का प्राब पूरर हो है जात कात तत गुसाई नानक का जीओ पिंड गुरु है गुर मिल त्रिप्त अगाई नानक का प्राब पूरर हो है जात कात तत गुसाई वाए गुरुजी का खाल्सा वाए गुरुजी की फते वाए गुरुजी का खाल्सा वाए गुरुजी की फते एसन आज दे पावन पवित्र महा फर्मान हुकम नामसान पवित्र महा फर्मान सुही राग दे विच पाच्छा चौथे सत्कुरु रुपेता गुरु रामदास महरच जी दी मबारक पवित्र बाणी दे विच बक्षेश होए ने सत्कुर्दा लेने हनाम और करते हैं शुरू आज दे हुकम नामसाप जी दी विचार बारता राग सुही है एक राग दी किसम है आज दे हुकम नामसाप जी दी पावन पक्षेश ना है आस्ट पदियां दा मतलब है आठ पदा या आठ बंदा वाली, महला चाउथा है पाव पाच्छा गुरु रामदास महरत जी दी पावन पवित्र मुखार बें तो उचारित आज दी बाणी होकम नामसाब रूप दे बिच बक्षिश होई है गुरु गरंद साब जी दे पावन शो बंग सत्सो सत्विंजा, सत्सो अठ्विंजा ने जी थे आज दे हुकम नामसाब जी सुभाई मानने एक क्योंकार सत्गुर परसाद वाहि गुरु परमात्मा अल्ला पगवान खुदा रब के वो लिकाए लेकिन उस दी प्राप्ति गुरु दी किर्पा दे नार है गुरु दी किर्पा दे पातर हो जान तो बायद ही उस अकालपुरुख दी प्राप्ति है जै सच्चा गुरु तारण की ताय मिले है तब परमात्मा भी मिलेगा अकालपुरुख भी मिलेगा आज दे हुकम नामसाब जी देविच निरोल अंतरीव पाहवदे विच जाके ही आप पूर्ण अर्थ सपष्ट कर सकने हैं अनिया था अक्री अर्था देरा ही पूर्ण अर्थ सपष्ट नहीं हो सकने सद्गुर्ण ने हुकम नामसाब जी दी पहली मबारक पंक्ति देविच कोई आन मिलावे मेरा प्रीतम प्यारा हूं तिस पे आप वेचाई गलप अच्छा ने पहली पवित्र मबारक पंक्ति देविच सपष्ट कर देती है के तांग है एक प्रीतम दी एक प्यारे दी उस प्रीतम नू मैंनू कौन मिलावेगा और जीड़ा मिलावेगा उस नू किस कदर मैं किनी को कीमत दे सकांगा गल सपष्ट है कि कोई आण मिलावे मेरा प्रीतम प्यार कोई भी आके मिलादेवे मैं उस दे अगे अपना आपा तक वेच देंगा यानि के इस तो बद होर कोई कीमत नहीं मैक्सिमम कीमत एह हुई है कि मनुख अपना आपा तक वेच के भी उस दी कीमत चुकांट दे कोशिश करें गल फिर सपश्ट है कि दर्शन हर देखन के ताई किरपा करे तस्यत्गुर मेले हर हर नाम ते आई ए रहाओ दी मबार्क पंगती है क्योंकि प्यास दर्शना दी है इस करके दर्शना दी प्यास देली प्रीतम प्यारी नूँ मिलन दी तांग है आप एस दे थोड़ा जनोट रखना तांग शबद पर क्योंकि अंतरी पावना दी विच जाके जदो अगंदी का लापा करनी है तांग उस वक्त तांग दा जिकरान है तो एस तांग दे बारे इशारा सद्गुर ने पहली मबार्क पंगती दे विच कर देता है क्या कालपुर्ख नो परमात्मा नो प्रीतम नो प्यारी नो मिलन दी तांग आए और तांग है इस करके दरसन हर देखन के ताई किर्पा करे ता सद्गुर में ले हर हर नाम ते आई सद्गुर दे मिलाब दे ले किर्पा दा पातर होना जरूरी है किर्पा कौन करे एक क्यूं कारसित गुर्परसाद गुरू दी किर्पा और गुरू ने किर्पा करके की कीता हर हर नाम ते आई अकाल प्रुख वाई गुर्दे नाम देते हों दी जुगत जाच सन दसी है रहाओ दी मबारिक पंक्तिसानू एथे एसो चनदेली और अगे वदन देली केंदी है होन गुरू दी किर्पा कर किर्पा गुरू दी किर्पा की गुरू दी किर्पा केवल सुख रूप दे विचोवेगी क्योंकि मनुक जिस पास हो कुछ ऐसी चीज लेंदा है जिस दे विचो अपना लाब महसूस करदा है प्रॉफिटेबल तिंग कोई चीज या कोई किसे नो जिदो सुख देंदा है ता हो बड़ा तानवाद करदा है बड़ा खुश होंदा है लेकिन कोई किसे नो अगर दुख देंदा है था फिर उस्ताओ कदी भी तानवाद नी करदा सुक को उस्ताओ विरूदी ब wander जदा है मैंनो दुख देता है निया मनु तकलीफा देती है ने नो इन्हे मनु चक्र किटाए ने तान जाके मेरा काम कीता है मैं दाकादरी तनवाद करा मैंनों तेने निचोड सुटे है आम जिन्दगी दे विच्च मनुख क्योंकि एक ऐसा महावरा एक ऐसा आखान भी है कि हसाई दा नहीं बलकि रुआई दा क्योंकि जिसने हसाया है मनुख शयद उस्दा तनवाद करे या ना करे पर जिसने रुआया है ओस्दी आवगन ओस्दी प्रती गुसा जरूर कड़ेगा और कड़दाई रवेगा दो हलाता ने दो हलात ने एक दुख है एक सुख है दुख सुख दोनों आने अकालपरुख वलोने परमात्मा वलोने तो सद्गुर कहने जे दुख दे ता तुझे अराधी जे सुख दे किमा करनी जे सुख दे ता तुझे अराधी क्योंकि सुख दे विचे तुमा तेनों आराधांगा या राधांगा दुख भी तुझे ते आई क्यों क्योंकि मैं दुख दे विचे तेरी रजा पहचानागा और अपने कर्म पहचानागा दुनियावी तोरो पर अगर किसे ने दुख देता है ता पता लगदा कि उसाड़ा विरूदी होएगा यह उसाड़ा काम नहीं करना चानदा होएगा यह दुश्मन होएगा लेकिन गुर्सिक जदो गुरूदी गाल समझधा है गुरूदी रमज समझधा है काल प्रूख दे रस्ते देवद रहे है ता जिड़ा आया होया दुख है उसते विचों भी वो अपने कर्म पहचानदा है कि परमात्मान क्यों दुख देता है इसता मतलब कोई मेरे ही नीच कर्म होनगे जो मैं कीता सूमें पाया ति जिसनों अपने कर्मा दी पहचान उजनदी यो फिर तन्वाद करदा है दुख भी तुझे दे आई कि मेरे कर्मा दे मताबक तुमेनों असास करवाया दुख दे के ताकि मैं अगों तो ओ ऐसे नीच ये पायड़े कर्म ना करा कि एहुजे दुख मैनों अगे भी पोगना पावे इस करके तन्वा तेरा शुकर ना तेरा कई वरी ऐसा भी हो जन्दा है कि दुनियावी तोर पर भी मनुक जिस वकत बहुत बड़ी डिगरी ले ले लेंदा है ता याद करदा अपने टीचरे नूँ ये अपने माता पिता नूँ के मेरे नल सकती करया कर दे सान उन्हादी किती हुई सकती उन्हादी प्यार दी ही निशानी है क्योंकि उस सकती दिना ही मनुक नूँ सुधार ना चांदे ने तो जीड़ा मनुक सुधार करना चांदा है मनुक अक्सर उस्ते ही खलाफ हो जानदा है इसे करके बहुत सारे मैंनू एक वेक्ति गल सुना रहे हैं सी कहन लगा के एक अधियापक ने अपने विद्यार थी है नूँ किया अधियापक थोड़ा सकत सुभावदा सी ते विद्यार थी है नूँ करन लगा के बच्चो मन करके परार्थना करया करू मन करके अरदास करया करू अरदास हमेशा परवान उन दिये उन्हाव विद्यार थी, उस दी सकताई तो परिशान सन रोज ऐसा हुगेहा करे के बच्चेू अर्दास करिया करो, सच्चे मनों अर्दास करिया करो अर्दास हमेशा परवान हुन्दी आखर एक विद्यार थी, उठपेहा करें लगा मास्टर जी आप जी दी का गलत है अगर सच्चे मनो कीती हुए अर्दास परवान हुँदे तो आप तक कदों दे परलोग सुधार गए हुँदे केड़ी अर्दास परवान हुएगी बेद्यारती अनजान है उसकर के अर्दास कर दे मास्टरी मर जावे तो केंदा है जी तुसी अर्दास परवान की दी कल कर दे उसी ते रोज सच्चे मनो अर्दास कर दे हैं जी साधी अर्दास परवान होनी हुँदे तो तुसी ते कदों दे परलोग सुधार केंदे अर्दास केड़ी परवान हुएगी मनुख ऐसे ही उधेड़ बुन देविच कि मेरी अरदासी परवान नहीं हुई अपनी जिंदगी देविच अरदास ती महत्ता ही नहीं समझ सकना सत्गुरु ओस अरदास ती गल करदे जिस अरदास देविच मनुख आपने करम और परमात्मा दे पाने नू पहचान दा है जे दुख देता तुझे अरादी कि मैं करने जे सुख देता तुझे अरादी दुख भी तुझे दे आई सुख दे विच भी और दुख दे विच भी दुख किस गल्दा जे पोख दे ता इतहीर आजाँ पोख एक बहुत बड़ा दुख है एक पोख दुख पोख दे विच रेंदे होया और पोखदा दुख मान दे होया आपने आपनों ओस अवस्थाद विच रजिया होया मनुक मैसूस करें अपने आपनू उस अवस्थाद विचे रज्या होया मैसूस करें। उन पोखदे विचे रज्या होया कौन मैसूस करदा है। गुर्के सिखाने ता कोड़यां दियां काठियां उपर जो अपना वसेबा की ता जंगलां दिविचे ता एस नू अपने पिंडे उपर हंडा के सत कर दखाया। गुरुदा तानवाद। कोई दे तारी सा फल ना हुंदा। क्योंकि दुख दे विच मनुक नू सुख बना हुंदी जाची नहीं आई। उस समझी नहीं सक्या कि दुख अकाल प्रुख दे। हुकम मताबक और मेरे करमाद मताबक मैंने मिले हैं। लोग स्वाल पुछ देने। मैं ता जेने पाठ करदा, मैं फिर भी दुखी हैं। वो ता पाठ भी नहीं करदा हूं फिर भी सुखी है। क्योंकि मनुक दी ऐफितरत है। हर कीते करम दा फल उसे वकत पाना चांदा है। कि मनुक दी फितरत है कि चांदा है कि मैं आज़े डॉक्टर ने परस्क्रिप्शन पूरी तरह लिखी भी नहीं कि मैं ठीक हो जमाँ। यानि कि मैं खांदें ही दुखाई। एक दम ठीक हो जमाँ। फास्ट ऐसे करके उसने ऐसी दुखाईयां बना लियां। कि जे दर्द है तो तो अडियां नसानों इस वादें देने। दर्द ता ठीक नहीं लेकिन मनुक राहत मैसूस करदा है। फास्ट राहत क्योंकि हर चीज़ देविचे सफर करना चांदा तामी फास्ट जल्दी तो जल्दी सफर कट जाए। मनुक देखो ले फितरत है। लेकिन इस फितरत देपिछे जीड़ी मनुकी सच है आत्मक नहीं। आत्मक सच देविचे सब्र है एक पाहना जीज़ देविचे दुख वक्ती प्रीम उनों को सुख एस करके मसूस करदा है क्योंकि दुख दे विच भी उस्ते को लिएक सबर है और उस सबर ही उस्ता तर्म है जड़ा उसनों अकाल पर खुलों आई हुए हुकम दी पहचांड करवांदा है हुट सत्कुर के अंदर उस अवस्ता दे विच करना की है मैं कीता की है तन मन काट काट सब अरपी विच अगनी आप जलाई तन और मन व्यक्रण दे मताबक तन और मन एक वचन ने क्योंकि तन दे नन्य थले और मन दे नन्य थले उंकड है काट काट सब अरपी सब दे बबे थले अंकड है सब अपने आप दे विच बहु वचन है ज़त थले ऑंकड पांदे नन्य की एक वचन हो जाएगा लेकिन यथे जव्याक्रण दी गल करिए तो शब्द रूप दे विच एक वचन है आप दे पपे थले अंकड है अपना आपा गल्स पश्ट उन दिये मन मनुख के में कट सकदा और तन मनुख के में कट सकदा जाहर तोर पर मन और तन दे और अगनी दे विचे जलाए जान दे के रिया मनुख दा जड़ा सनबंद है वो उस दियां इच्छामद इनाड है मनुख दी इच्छा केवल एक कोई है सुख पोगंदी एस करके सद्गुर मनुख नूँ सुख ही देना चांदेने लेकिन आत्मक सुख जिस्दा सरीर देना कोई वावास्ता नी क्योंकि मनुख दुखी है सरीर दियां पीडामा करके और स्रीर्दियां पीडामा एस करके ने क्योंकि मनुक्दे मन्दे अंदर विकारी इच्छामाने तरमनू उसा मज़ नी सक्या सद्गुने पहला गाले समझा देती है सुख देता तुझे अरादी सद्गुने पहला गाले समझा देती है दुख भी तुझे ते आई जब पोक दे इसारियां गलन दा सनमाद दुख और सुख दे नाड़ है और तन मन काट काट इस दा इदनल की रिलेशन है मन मुनक दियां इच्छामा दा के अंदर है जिस वकत कोई इच्छा पूरी नहीं दी ता मनों का दुखी हुंदा है लेकिन गुर्सिक अपनिया इच्छामा नो दबा के अपने मन नो कट दा है गुर्सिक दी ता कोई इच्छा रेंदी नहीं ना नियुक्षक अपनी इच्छा पूरी कर लुए खिमा करनी फिर वह गृर्सक नहीं हो सकता जिवे गृर्सक कोई कभे मैं उधारन देनानी करें हैं मिनुह स्थ्री पिलीज नराज नहीं होना जिवे कोई गूर्मुख कभे उसदे मंच इच्छा जगे सराब पिढ़ा दी उसस ऐसने अपनी इच्छा पूरी कर ली तो गुर्मक नहीं रह सकता। पर ता उत्रवाले, बंद बंद ता कटवाले, पर गुरू दी इच्छा दे अगे अपना आपा समर्पन कर देता, अपनी इच्छा कोई भी नहीं, इच्छा जगी भी है, मन करके ता उस मन करके जगी हूई इच्छा नू गुरू दी मत दे मताबक दबा ले आए, और गुर् कोई भाई तारू सिंग साबर गाता नहीं हो सकता लेकिन उना दे रस्ते उपर चलन दे लिए उपदेशता है न ते तन के में कटेगा जद मन दिया इच्छामानों दबा लिया मन करके कोई इच्छा पूरी ने होई तन दुखी हुंदा है लेकिन जिस करके जिस वक्त मनो कतरमनों समझ के मन करके अपने इच्छामानों अपने गुरू दे के समर्पन करके दबा देंदा है कि नहीं एँ मेरे गुरू दी इच्छा नहीं है कि मैं कोई भी विकारी काम करा केस कतल कराना यह मेरे गुरु दी इच्छा नहीं है इस करके उस वक्त तन वी नाल इन्वाल्व हो जंदा है तन इन्वाल्व कि में होया क्योंकि मन विच इच्छा जगी केस कतल करवान दी तक केस जड़े नो मन दे विच दा नहीं न मेरे बर की मुरक के देने सिखी टेड़ जोनी चाहिए दिये मन इच्छा कर रहे है केस कतल करान दी लेकिन इन्वाल्व उदे विचतान होएगा मन इच्छा कर रहे है सराप पीन दी इन्वाल्व उदे विचतान होएगा मन इच्छा कर रहे है काम दी मन इच्छा कर रहे है किसे भी विकार दी इन्वाल्व हंडर परसेंट सो प्रतिशाद वो देविच तन ही होवेगा पर मन दी जदो इच्छा दबाए गई ता उस वकत तन उस तो रहत कर देता गया जेड़ी इच्छा मन ने की थी क्योंकि तन ने उसनों पोगनी सी मन दी इच्छा दबा लेगी और से किने तन उस तो रहत हो गया तन कटे आगया ए अंतरीव पाव है कटे जान दी अवस्था सब अर्पी तब मैं बेंती कीती सी कि सब दे बबितले भी ओंकड़ है फिर सब दकदी भी एक बचल नहीं हो सकता इस अवस्था दे विच एक दे अगये जदो सब कुछ रख दिता जन्दा है सारी है इच्छा माँ एक दे अगये रख देनी है सब कुछ एक दे अगये अर्पन कर देना तब इच अगनी आप जलाई अगनी है ज़िछ दे विच आप आप दे पपे थले फिर आउंकड़ है केड़ी अगन है ज़िछ दे थले आप क्योंकि अगन कई तरीकें देनाल गुर गरंद साब जी दे विचाए है एक अगन अग है जिन्हों अपा सेक कहने है एक अगन तमो गुण भी है अपा सारी जहन दे एक अग तरिशना दी अग भी है आतिश जिन्हों अपा कहने है लेकिन एक अग प्रभू मिलन दी तांग भी है वो भी अग है आप महान कोश रोल के देख रहना उदे बिचे लिखे एक अग प्रभू मिलन दी अग भी है तांग जिस वकत किसे नूँ भी मिलन दी तांग जल दी है जग दी है किसे नूँ भी मिलन दी जिस वकत तांग जग दी है ता उस वकत एक अगन अंदर महसूस सुन दी है पर कि उस अगन दे विच अपने आपनो जलाया जाना है उस अगन नो ता बुझाया जाना है क्योंकि गुर्मत दे विच उस अगन नो बुझान दी गाला है अगन बुझी तरिशना गई सद्गु ने बार बार उदा जिकर किता हर हर नाम जपे अरादे विच अगन हर जप जीवे आ तांग दी अगन दे विच जप के मनुख जीवना प्रापत कर लेंदा पर जिस वकत अगन जलान दी है ता किसे वी चीज नो जला दी है चाहे जिसम है, चाहे लकड़ी है, चाहे कार, किसे भी चीज नो अगन जिस वकत जला दिन दिया, तो उचीज राख जन दिया, सवा जन दिया, हुन सद्गुने थे, जिकर अगन दा कीता है, अगन ननिवरे तरिसना ना बजाई, पर एते गाले फिर अगन दीजे, जलाउन द गाले ना फिर, बिल्कुल सवा कर लड़ गाले पौइं, सवा किये, अगन तो बहर जड़ी बच जंदी राख, बावा कबीर चिदा एक मबारक शब्द है, गुरु गरन साभ जिदा अंगे 1372 है, बावा कबीर के अंदरे कबीर साचा सत्गुर मैं मिलिया, सब्द जबाहया ए लगत ही पौइं मिल गया परे आकले जिए चेक, सचा सथ गुर जिसफ़ की मने में एक कोई शबद देता, क्योंकि कोई शबद है, एक शबद एको गुरु जिसफ़ तएछ उस शबद दा, मने पता लगए उस शबद द प्रेम तीर दा मने पता लगए लगए लगद ही खाक हो गया पाव उस शबद दे मिल दिया ही मेरी हो में शांत होगी तरिशना शांत होगी सब कुछ क्योंकि सवा कर लिया ला अपने आपनो पाव हो में तो रहत हो गया कश्टा तो रहत हो गया दुखा तो रहत हो गया सारी चीज़ दे पिछे परमात्मादी पहचान हो गई अपने आपनों जला के उस वाहिक उर दिनाल मिला देता हौमे खत्म हो गई तानमन काट काट सब अरपी बिच अगनी आप जलाई पक्खा फेरी मेरे पास वे बीबी जिने स्वाल पुछे कैसी शाय तो सुन भी रहों प्रोग्राम अज कलते एर कंडिशन आगे ने अज कलते पक्खे लगे उन देने हार गुर्द वारे से बान दे विच सद्गुना दे सुखा संदे वकत भी लोक उस जगा उपर भी एर कंडिशन लवा रहे ने अज कलता ता फिर केड़ा पक्खा फेरी अज कलते जगा जगा तूटीया नलके लगे उन फिर केड़ा पानी टोमा क्योंकि गुर्मत ने ताज़ दी गल करनी है गुर्गरंद साब जी ने ताज़ दी गल करनी है पक्खा फेरी पानी टोमा जो देवे सो खाई, गल फिर अपने देखनी है, रहाओ देना जुड़के, पक्खा फेरी पानी टोमा जो देवे सो खाई, जो देवे सो खाई, जेड़ी चीज ओ देवे में खामा, ता काल पर की दे रहे है, मनुखनू, गल आत्मक है, सरीर करनी, सरीर करके तब मनुख अपनी सब्जी अपनी रोटी जो देवे सुखाई आत्मक पक्षों जो तुमेनों दवेंगा दुख देवेंगा या सुख देवेंगा मैं उस तरह ही उसनों अपने अंदर समाल वांगा तर फिर पक्षा पेरी पाणी टुमांद की मतलब है यह दोनों ही परतीक आत्मक मतलब उदारन दे तोर पर किसे नो किसे वेक्ति नो आजी भी किया जन्दा के ओ दा फलाने वेक्ति दा पानी परता जी उनों उते पानी परता की मतलब है की ओ लिटरली पानी परता जाके सची मची पानी परता कदी भी नी पर रहा है उने सची मची पानी जाके पानी परता जी यह दा मतलब की है, पाव ओ ओजदी सिवा करदा है, उस तो डरदा है, पाणी परदा है जाकि वदा, ओजदी अधीन है ओ, पाणी परना अधीन गिया और पक्खा फेरना एक ठंडक दा परतीक है, पक्खा फेरी पाणी टोमा, ठंडे मान देनाल, ठंडक दी अवस्था देना तेरे पास तेरी शर्ण में जामा और तेरे कुल डर के जामा तेरा हो के जामा तेरी सेवा करने ले जामा तेरा पाणी परने ले जामा और ये सोच के जामा के जो देवे सुखाई आपड़े मुल कोई चाना रखा ऐसी अवस्ता विच सद्गुरु के दिन नानक गरीब टाया पया दोआरे हर मेल ले बढ़ाई गरीब हो के तेरे को जामा और जा के तेरे दोआरे ते डिक पहा और तेरे चरना देनाल एस पक्षों जोड़ जामा कि तेरी बढ़िया ही ये हुई है कि सद्गुरु गरीब नो तु निवाजदा है मैं भी गरीब हो क्या है अख़्ी काड तरी चरना तल कि आप अपनी अख़्ानों कड़ सकते हैं अपनी जिसम तो तो चरन केड़ेने से अकाल पूर्ख ते जिसता कोई रूपी नहीं है निरंग काड़ दे केड़े चरने चरना दे थले एक तली उन दिये जड़ा चरना दे थले पैरा दे थले दा हिस्सा उसनों आप तलीया कहने है क्यों क्यों कि मैं तेरे से दानते दे मताबक चलना चाना तेरे से दानती तेरे चरनने और मेरिया आत्मक अख़्ा उना दे थले एस करने करके ने क्योंकि सब तरती फिर मैं सारी तरती फिर लई मैंनों किसे वलों भी आत्मक मत नहीं मिली तेरे को लाके जोड़ो मैं तेरे चिरना देविच तेरे सिद्धान देविच अपनियां आत्मक मन रुपी अक्खां गडा देती हैं तो फिर मैंनों मत पाई अक्खी काड तरी चरना तल जिमे मैं गुर्व रामदा स्मारा चिता जो इतवार नुपा पूर मुनारे संते आप चिते चरना मुच में इंती केती सी कि जड़े पाटाई सन बड़े विद्वान सन और ओ क्यों आई सन क्योंकि रही संत हों टोल साद बहुतेरे जिटे सन्यासी तपीसी मुकों पंड़त मीठे बरस एक हों फिरे हो किनों नपर चोलाई हो फिर दे रहे हो सन्यासी बड़े मिले तपीसी बड़े मिले पंड़त भी बड़े मिले, बड़े मिट्टों, बोल दे से न मूँ, आपने भी देख्या हो ना, कई लोग बनावटी मिठास लेाके बोल देने, पर हुँझे लोग नहीं समझ दे, लोग ना पतीजे, तो क्या कीजे, पर की कर सकने, ऐसे लोग हमेशा ही चलाक हुन देने, खुद गर्ज हुन देने, कदी भी नोट करना, जिड़े, जिन दकुल मिठास है नहीं, जिड़े जबरदस्ती मिठास लेाके बोल रहे ने, एदा मतल ठगना चारे ने, पर लोग ना पतीजे, तो क्या कीजे, जिन नहीं समझ देता, पर की कर सकने, मत तर्ती देते, मैं पाई ता, तर्ती फरंत बाद, जिदो अपनी यां अखानू, तेरे से धान्त दिया ते लिए ते थले गड़ देता, पाप जिदो देखिया, के तेरा ही से धान्त मनु मिला सकता, परमात मादनार, और तेरा से धान्त की है, पिक्या जी ने फिर अगए जाके लेकिया ना, के गुरू ने मनु एक गल समझा देती, जो राखेते हो रही है, बस एनी गली है, और एह गल, आज होकम नमसाब जी देविच सद्गूर सानू समझा रहे ने, जे पास बेहाले ता तुझे एरादी, पास किते बैठांगे अपाने रंकार दे, उता अंगसांगा साड़े, जे मार कड़े, बीत आई, ओके समझा देनाल सानू मार कड़े का मैं बेंती किती जी के, सारा ही अंत्री पावक अर्थ देनाल परिया होया, अजदा हुकम नामसाब, अकरी अर्थ सबस्च ने कोल बिठाई, लेकिन केड़े कोल बिठाई, सिध्धान तक तो और पर जो मेरी आत्मा, तेरे उसे सिध्धान ते कोल जावे, और मार कड़े, बीति हाई, मार कड़े दिगाल उस पर मातमा दिया, जे तु मेरा अम्तिहान लवे, क्योंकि जाहर तो और पर जे मैं तेरे कोल जावाँगा, तो तु मैंनों अम्तिहान दिविच्छ ता पाएंगा, पाएंगा, अजमाएंगा, ये अजमाएंगा, क्योंकि आजमाश ही है, कि ते अजमाश नहीं होई, कि सद्गु गुनानक ठे महरेज़े ने लनींदी अजमश ने किती कि गुर अंगदे महरेज़जीने गुर अमरदास महरेज़िजी अजमाश ने कीती खेमा करनी हर जका उपर अजमाश है क्युंग क्योंकि आजमाश तो बाद ही Draw पता लग दा अजमाश देविच और उस अजमाश दी कस्वटी देविच जो असी खरे होके निकलिए ऐसी अवस्ता जे पास बसाल बस बहाले तो जे अरादी जे मार कड़े भी ते आई जे लोक सलाह ता तेरी उपमा लोक हो सकता मेरे शलागा करनी शुरू कर देन क्योंकि काली मेंडे कपड़ी काला मेंडा वेस लोक तह मेरे वेस नो देखन के गुनही परया में बना लोकों नहीं पता लगेगा लोक के लोग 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 के जे को नाव ले बदनामी कल के लखने हो कल जो कि देविच कई लोग निंद देवी ने ओच्छ डोदी गल की ते बैठा बोली जन्द है पर एदली मैं ए न सोचां कि मैं तो तेरा ही परचार कीता सी अम मेरी पेश पैगे ने लोग ते मैं तेनु छड़ जा मां मैं की लेना द कशे ना है यह रणग रे रण रुअस नहीं रणग सुप भी कर जांगे पर यह तु टो मेरे वाला है तो कोई कर की और कई वी जावे में नो की इसर है मैं तेरी या निगाहाच सचा होना है लोका निगाहाच नहीं हाँ जी तू विसरे आता फिर मेरी मौत है तू विसरे मर जाएं तू ना विसरी मन तो फिर मेरी मौत है क्योंकि हो सकता लोका निगलना विचा के मैं तेनु विसर जाएं वो इन्नी उपमा करन के मैं अपने अपरों तेरे बराबर समझ बैठा यह इन्नी निंदा होएं के मैं बिलकुल दोना ही हलाता है देविचे तोना विसरें वार वार जाएं गुर उपर पैरी संत मनाई नानक विचारा पैया दिवाना हर दरसन हर तोन दरसन के दाएं चक्षड चागी मीवर से बीगुर देखन जाएं चक्षड हनेरी है तेज हनेरी और चागी शबद की है एच चांग तो बढ़े हैं जिस वकत बहुत जोर दी चक्षड आउंदाना तपेड़ा दियां डालियां टानियां आपस देविचे टकड़ाओं दियां ते अवास पैदाओं दियां उन्हादे पत्ते उस वकत डिगने शुरू हो जाँदेने उस अवस्तानों चांगी केंदेने चांगना जदों सारे पत्ते च चांगे जांदेने पेड़ बिल्कुल रोड मुड़ अड़ा रहा जदा है वो अवस्ता है चांगन दी चक्षड चांगी मी वरसे बी गुर देखन जाई सद्गुर के अंदर मैं फेर भी आपना गुरू देखन देवास्ते जामा चक्षड चांगी मी वरसी बी गुर जाए इपाव सागर खारा ही है तो खारे दा पर तीक की है आप नोट करना मनुक जिस सागर नो पार करदा है ना बेड़े विच बैठके आपा चलो फैरीदे विच बैठके आपा केते जा रहे हुई है और प्यास लगे आपा सोचिए कि उसे ही सागर दा जिस सागर उपर तर के यit सी पार जा रहे है इदा पानी बीके पयास बजा ले ये इन्हा वड़ा सागर प्यास नी सधी बजा सकता क्योंकि उदा पानी पयास बजानादे काबल नहीं खारा है तो मनुक ने फिर की ए उस खारे पाणी उपर तरना अपने अपनों तार ताले आए तार के में ले ले एक बेड़ा त्यार करके तार ले आ मनों को दा पाणी नी पिंदा पर बेड़ा उदे ते रहके आप तर जन दा अपा इस संसार सागर दे विचे विकारा दा पाणी नी पिना खारा है नमकीन है अप वाहिगूर दे नामते स्वारू के एस तो तर जाना है समुन्द सागर होए बोखारा गुर सिक लंग गुर पह जाई जो प्राणी जलबिन है मरता तेहों सिक गुर बिन मर जाई जो तरती सोब करे जलबर से तेहों सिक गुर मिल बिगसाई बिगसाई खुशी दिवस्ता बिगसणा सेवक का हुए सेवक वर्ता करकर बिनहों बुलाई नानक की बिननती हर पे गुर मिल गुर सुख पाई गल सद्गुरु मनुख नू सुख दिदेना चांदेने और सुख केड़ा आत्मक सुख जिस सुख नू हासल कीती है मनुख दुनियावी तोर पर दुखा और सुखा दी उस पर करिया नू परमात्मा वलो आई हुए समझ के एस कदर सुख मनावे के दुख भी ता परमात्मा तेरे वलो आया अकाल प्रूख तेरे वलो आया इस करके जेड़ी चीज तेरे वलो आया वो मनुख हर हीले हर हालत विच कबूल है हर हालत विच वपरवान है क्योंकि आई वो तेरे वलो है और आई वो मेरे करमादे मताबक है इस करके कोई एना सोचे कि माय ता इन नहीं पाठ करदा सी में नो ते इना दुख मिलिया वो ता जराव नहीं कर दा उनों ता सुक ही सुक मिल रहे है इस सब पुर्भ ले मनमूर क काहे बिलाई ये पुर्भ लिखे का लिखे आपाईए बहुत बहुत आप चीदा तन बाथ बहुत आप चीदा शुक्रन इसन आज दे पवितर महा फर्मान दे हुकम नमसाब जिदे अंतरी पावकर्थ सार जिदे विच्छ सब्कूर कहने ने रेंड नस्कूर चर्ण अराधी दिया करो मेरसाई नानक का जियो पिंड गुर है गुर मेल तरपत अगाई नानक का प्रबपूर रे हो है जत कत तत गुसाई बहुत बहुत तन्वाद आप जीदा हो यह पूलना दे खिमा तो आज दे इतिहासक दे हड़ें दे मताबक आज दिया वापरिया कट नामा जिनादा सर्मान दे सिख इतिहासक दे नाड है आज अक्तूबर महीने दी ग्यारा तरीक है साल दो हजार ग्यारा आज दे दिन पाव 11 अक्तूबर 1710 वले दिन खालसा फाज दी लड़ाई होई सी खालसा आर्मी फाट ए पिच्ट बैटल अट और कैप्चिड रोहन शम शर्मास खां जो की लुलांदर दोहाब जोन दा गवर्नर सी सब गवर्नर सी उस दे नाड सिखांदी आज दे दिन लड़ाई होई सी उसने सिखांदे असल दे विच ठेकाणियां दा पता करन दे ली जगा जगा उपर अपने सिपाहियां दे रही हामले करवाई सान दे नाड जंग लच निकल के वार करया कर दे सन तो इसता नतीजा यह हुए सी कि अंडर दा कवर ऑफ टॉर्क्रेस सिखांदे नाड एक प्यानक जंग हुई जड़ी के रोहन दी जंग दिनार दिनार महुं मशूर है लेकिन इस जंग दे विच शर्मास खां ने इसका आज दे दिन अपना कब्जा जमाले सी 11 अक्तूबर 1710 वाले दिन 11 अक्तूबर 1711 वाले दिन उस वकत ते मुगल बादशा बहादर शादे केन उपर उनाँ जूदेया दफना देता गया सी? के पाट गुरु शर्ना देविच आई सन गुरु चर्ना देविच आई सन गुरु चर्नशर्न दी पाल देविच एना देविच्चों जडे छे पटसन उना दे नामसन तारा सिंग, सेवा सिंग, देवा सिंग, देशा सिंग, हरी सिंग आते नर्बाद सिंग देशा सिंग और हरी सिंग या पस देविच पराशन और नर्बाद सिंग जी देशा सिंग दे बेटे सन बहुत है तो इते मैं आप जिनुँ एक होर भी जिकर करदा चला के केशव शुंह सपिस्पु साफ जिनुँ जड़े आज दे देन जिऊंदे दफ नागें शनु एक केशव सिंभ जड़े पाटकीरत जी ने एक अर्दास पाटकीरत की गुर्रामदास राखो सरनाई पाट कीरत जी दे ग्रेंड संसन यानिके उना दे पोते सन ते पागत ते पाट पीखा जी दे जिनान क्यासी रही संद हो टोल साध बहुत एरे डिठे पाट पीखा जी दे आप जी ग्रेट ग्रेंड संसन केशो सिंग, देशा सिंग, तेहरी सिंग जी इतनों प्राइसन जिननों आज दे दिन क्योंकि एंपरर बहादर शाह नहीं संचोंदे के शरादे मतावक हिंदुस्तान दे विच राग या साज वजाए जान तो इस करके जिते हूर बाकियां कहियां नू जिऊंदेयां दफनाया गया सी आज दे दिन इना छे पटानू जेड़े के सत्कुरांति बाणी पढ़के रागां दे विच के इतन करया करदे सन उन्हानू जिऊंदेयां दफना देता गया सी आज दे दिन पाव 11 क्रूबर 1770 वाले दिन सिख मिसला ने इकठियां होके हमला मारे सी अते मुगला नू एस गल्दा ऐसास करवादे तसी के जे सिख जदों भी इकठियां देने उस वकत कोई भी शक्ती कोई भी ताकत उना दा मुकाबला नहीं कर सकती आज दे दिन पाव 11 क्रूबर 1770 वारे दिन आलोवाल नाम दे एक जगावे के चाली गुर्के सिखानू शहीद कर देता गया सी इना गुर्के सिखानू पहला बादशाय मुगल बादशाय के पेश कीता गया सी बादर्शाय दे अगे तो बादर्शाय ने हुकम देता सी कि जियो मुसल्मान बढ़ना कबूल कर लें ता उना नू नू ना सिरफ रहा ही कर देता जावेगा बलके उना नू संसार दे सुख मानना दा मान भी देता जावेगा अनिया था दूसरी जड़ी चोन है उन मौत दी है बादशाय नू दस्याग ऐसी कि उनना दे विच्चों किसे एक ने भी मुसल्मान बढ़ना कबूल नहीं सी किता इस तो बाद बादशाय ने उनना नू भी जिवन दियां जिम्मीन दे विच दफना देता सी ए साका पिंड अलोवाल जिते बादशाय बादशाय ने अपनी फोजदा डेरा लवाया हुए ऐसी उत्य हुए ऐसी तो इना दे विच यह पाट संग जिनाद में आप चीदे चलना विच जिकर कीता है इना दे विच वजहरे करके पाट रागा दे विच कीरतन करया करते संग आईदे दिन पाव 11 अक्तूबर 1960 वाले दिन पट्याड़ा विखे एक बहुत प्यानक गोली कांड हुए ऐसी एस गोली कांड दे विच दो गुरके सिंग शहीद हो गये सान असल दे विच 11 अक्तूबर वाले दिन अमरत सर्विखे एक बहुत वड़ा जलूस निकले सी जिस दे विच हजारां दी गिंटी दे विच गुरके सिंगा ने शिर्कत कीती सी एस जलूस दी अगवाही जतेदार मोन सिंग तोड़ जेड़े के शरोमनिय काले दल दे परधान सन उकार रहे सन एस जलूस दे विच हजारां ही बच्चे थे और तावी गुरके सिंगा दे नल शामल सन मौन सिंग जी तोड़ होना नू जयते तर मौन सिंग तोड़ होना नू आज दे दिन इस जलूस दो अलग करके गिर्फदार भी कर लिया गया सी आज दे दिन पाव 11 अक्तूबर 1982 वाले दिन दिल्ली पुलिस वलों गुरके सिंगा उपर सरयाम गोली चलाए गई सी रिकाब गजज साब गुरदवारी दे बाहर जित्छे चार गुरके सिक्षिझ दोगे सब असल दे वीच एगाल शूरू उद्रोई सी जधों अकाली एस सरकार नहीं करतें पर जवल्स को सरकार तो बाहर उन्देने उस वक्त हमेशा थे इसां के मौची लता। इन्व पाकी कह सकते हैं पाखांदी या जो भी आप सोच लो करतेने तो उस वकत बासराही अमरत सर्विके कुछ सिंगा नुल जान्दा जा रहें छी एक अल 10 सतंबर 1982 है तो जिस वकत एक उर्षिख जड़े बास्ते विची स्वार्शन तरन तारन दे कोल एक रेल्वे लाईने जित्थे की फाटक नहीं सी अज भी पंजाब दिविच आप जाके देखो के कईयां जगां उपर फाटक नहीं होंदे तो ऐसा क्या जन्दा के इना दी जड़ी गड़ी है जदों बगार फाटक वाली इस रेल्वे क्रॉसिंग नुँ पार कर लगी तो उस वक्त एक तेज रफ्तारां दी कड़ी दिनाल इना दी बास टकरा गई जिस देविच चौन्ती सिख जड़ी सन ओ मारे गई शुरोमनी अकाली दाल ने बात दिविच इना नु दरवारा सिंग सरकार्दी साज़िष्टे मताबक होया कतल गरदाने असी रेल हाथ से दिविच मारे गेशन इचौन्ती सिख इना दियां अस्थिया नु लेके एक जलूस कड़े गया सी जो कि आज दे दिन पाव 11 अक्टूबर 1982 वड़े दिन दिल्ली विखे पुजिया सी दिल्ली विखे जिस जगा उपर पार्लिमेंट है उस दे बिलकुल नाल गुर्दवारा रकाब का जसाब है तो गुर्के सिख न मकसद दिल्ली दी पार्लिमेंट तक अपढ़ना सी लेकिन पुलिस ने बगायर वार्निंग दे पहला हंजू के आश्ते गोले सुच चड़े फिर पाज रहे सिख उपर गोलियां वरानिये शुरू कर देती है इस अन आज दे झाल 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 झाल